आज हम बताने वाले हैं गोल्डन और silver mithai, जो कि आप मार्केट में बने हुए चिमकी का एक परत होता है, जो कि आप उस पर बना हुआ एक सिल्वर और गोल्डन जैसी परत लगी होती है और उसे आप जरूर खाए होंगे कभी। लेकिन क्या आपको पता है कि ये आपके शरीर के लिए हानि कर सकता है और आपके लिए हो सकता है कि cancer का कारण भी बन सकता है। जी हाँ, तो चलिए हम इस पूरे वीडियो में इस बात पर चर्चा करने वाले हैं कि आखिर ये कैसे आपके लिए खतरनाक हो भी सकता है और कुछ चीज़ें में ये फायदे भी कर सकता है। लेकिन पूरे बात आप जानेंगे तभी ये बात आपको पता चलेगा। तो बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को पूरा वॉच कर ले। मैं हूं Chandan Gupta, आप आ गए हैं Chandan Gupta की चैनल। तो बिना देर करते हुए सब्सक्राइब के साथ साथ लाइक और कमेंट के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलते हैं इस टॉपिक के गहराई में, चलिए शुरू करते हैं। देखिए, जब भी आप mithai की दुकान में जाते हैं तो अधिकतर मिठाइयाँ पर सिल्वर का कलर एक पेपर लगा होता है और जिसे हम चांदी का वर्क भी कहा जाता है, जो कि कई मिठाइयों पर होता है। लेकिन सोने के वर्क पर चढ़ाया जाता है और कई मिठाइयों पर सोने का भी वर्क चढ़ाया जाता है। लेकिन इन चांदी के वर्क को लेकर कई तरह के रिपोर्ट सामने आई है और कहा जा रहा है कि एक तो इसे स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता और वहीं इसके बनाने के लेकर कई तरह की कहानियां भी बताई गई हैं। और कहा जा रहा है न्यूज के मुताबिक कि चांदी जो वर्क होता है वो चांदी और सिल्वर का बहुत ही कम होता है, चांदी या गोल्ड का नहीं होता है, बल्कि ये किसी और चीज़ का होता है। आपको बता दें कि इसके अलावा कहा जाता है कि इसे बनाने के लिए जानवरों की हड्डी और चमड़ी के बने चमड़े का इस्तेमाल किया जाता है। अब ऐसे में सवाल आता है कि जिसे हम बचपन से चांदी के वर्क से जान रहे हैं, उस वर्क में क्या सही चांदी या सोना मिल जाता है या फिर इसके नाम पर चांदी या सोना होता है। बता दें कि चांदी के वर्क, जो कि अंग्रेजी में सिल्वर लीफ भी कहा जाता है, या चांदी का केवल पतली परत होता है, किताब और कागज से भी काफ़ी पतली परत होता है, जहाँ चांदी और सोना होते हैं। होने की बात है, ये चांदी और सोने से नहीं बनाए जाते हैं, लेकिन कहा जाता है कि चांदी और सोने से बनाए जाते हैं, लेकिन यह बात अलग है कि इसके तरीके थोड़ा अलग होता है। लेकिन पहले इसे चांदी के टुकड़े में पीट पीट कर बनाया जाता था, लेकिन अब कई केमिकल, प्लास्टिक और कागज और मशीनों के जरिए इसे बनाया जाता है और इसमें काफ़ी मिलावट होने की दावा भी किया जाता है। सोशल मीडिया पर अब कुछ तथ्य और कई तरह की चीज़ें हैं जो कि चांदी के वर्क के बारे में बताया गया है। कहा जाता है कि गाय को इसे मारा जाता है और उसके पेट में ऐसे अतरिया निकाल कर उसके अंदर के चमकीले चांदी जैसा धातु का टुकड़ा परत दर दर पदर आंत की पलेट कर रखा जाता है और उसके खोल बन जाए और उसके बाद उसे लकड़ी के हथौड़े से जोर जोर से पीटा जाता है और इसके आंत फैल जाती है और इसके आंत के साथ धातु का टुकड़ा वर्क के रूप में पतला हो जाता है। लेकिन ऐसा नहीं होता है। वर्क को बनाने के लिए चांदी को पीटने की जरूरत होती है, तो पहले चमड़े को एक बैग बनाकर उसे पीटा जाता है। लेकिन अब काफ़ी कम, अब वर्क बनाने के लिए पशुओं को किसी भी अंग को इस्तेमाल करने की प्रतिबंधित लगा दिया गया है, लेकिन चमड़े का इस्तेमाल पहले किया जाता था और क्योंकि चमड़ा लंबे वक्त तक फटता या खराब नहीं होता और इसलिए ज़्यादातर चमड़े का उपयोग किया जाता था। लेकिन समय बदलता गया और आज कहा जा रहा है कि ये सब चीज़ एक केमिकल से तैयार किया जा रहा है और आने वाले दिनों में ये सब केमिकल का बहुत बड़ा मार्केट होगा। लेकिन हम सभी इसे अच्छा समझकर खाते हैं, लेकिन ये असल में एक केमिकल का बना हुआ प्रोडक्ट है जो कि आपके शरीर के लिए फ़ायदेमंद बिल्कुल नहीं, और ये आपके आने वाले दिनों में ये मिठाई आपके cancer का कारण भी बन सकता है। वहीं कहा जाता है कि ये केमिकल को कुछ चीज़ें होती हैं जो कि सिल्वर और गोल्ड की वर्क से बनाया जाता है, लेकिन वो ओरिजिनल होता है और जो भी मार्केट में अगर ओरिजिनल कोई रखता है वो थोड़ा महंगा ज़्यादा पड़ता है, साथ ही साथ वो शरीर के लिए फ़ायदेमंद होता है। लेकिन आजकल मार्केट में सस्ता के कारण लोग लोकल प्रोडक्ट यूज करते हैं जो कि केमिकल वाला होता है और वो शरीर के लिए बहुत ही नुकसानदायक होता है। तो चलिए यही बताना चाहते थे इस वीडियो में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और अपने भाई बंधु और अपने परिवार को ज़रूर से ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इस मिठाई के बारे में पता चल सके और इस मिठाई का खात्मा हो सके और आपके परिवार और फैमिली सबको स्वस्थ और मस्त रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई बात और कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ। जय हिंद, जय भारत।